बिहार की राजधानी पटना के महावीर मंदिर में दशकों से चली आ रही परंपरा के अनुसार विवाह पंचमी के दिन राम-जानकी विवाह का आयोजन किया जाएगा। रविवार को जनकपुर की गुरु शिष्य परंपरा की मंडली संगीत और नाटक का मंचन करेगी। मंदिर के प्रथम तल पर यह आयोजन होगा। बता दें कि महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर कुणाल ने बताया कि दशकों से यह परंपरा चलती आ रही है। मिथिला परंपरा से विवाह के सभी विधि विधान किए जाते हैं। इस दौरान भक्तों के बैठने के लिए पंडाल बनाया जाएगा। विवाह के बाद सोमवार यानी कि 18 दिसंबर को राम कलेबा का आयोजन होगा। महावीर मंदिर की पत्रिका धर्मायण में संपादक पंडित भवननाथ झा ने बताया कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम अपने ससुराल जनकपुर में ब्याह के बाद भोजन करते हैं। इसे राम कलेबा के रूप में जाना जाता है। इस अवसर पर जनकपुर की महिलाएं पारंपरिक लोकगीत भी गाती हैं। पूरे कार्यक्रम की नाट्य प्रस्तुति होती है। वहीं भगवान विष्णु अवतार श्री राम को जनकपुर में भोजन करते देखकर देवतागण भी काफी खुश हो जाते हैं। जनकपुर की महिलाएं भी भगवान का ये रूप निहारते नहीं थकती। राम कलेबा के दौरान पारंपरिक भोजन परोसा जाएगा। इसके बाद भक्तों के बीच प्रसाद के रूप में यही भोजन बांटा भी जाएगा। मधुबनी की 12 सदस्यीय मंडली इस दो दिवसीय आयोजन के दौरान संगीतमय नाटक का प्रस्तुति करने वाली है। बता दें कि 17 दिसंबर को विवाह पंचमी मनाई जाएगी। इस दिन वे भगवान श्री राम की बारात निकलेगी। इसे लेकर पटना के महावीर मंदिर में भी विशेष तैयारी की जा रही है। विशेष सजावट और भगवान का भव्य श्रृंगार किया जा रहा है। विवाह पंचमी पर दो दिन तक कार्यक्रम का आयोजन होगा। पहले दिन भगवान राम और सीता का विवाह विधि विधान से होगा तो दूसरे दिन राम कलेवा और विदाई होगी। इसके लिए मिथिला से कलाकार आएंगे और नाटक का मंचन करेंगे। खाने पीने की भी व्यवस्था होगी, जिसमें हलवा, पूरी, पकौड़ी, तस्मई आदि विशेष भोजन रहेंगे। राम सीता के विवाह की झांकी भी बनाई जाएगी। Bureau report, news PR live, Patna.